नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आई होप अच्छे होंगे। कुछ ऐसे प्लांट हैं जिनको आप मार्च के महीने में लगाएँगे तो गर्मी में वो प्लांट बहुत तेज़ी से फैलेंगे। और वो प्लांट ऐसे हैं फ्रेंड्स, आप उनको पॉट्स में लगाएँ या हैंगिंग बास्केट में लगाएँ या किसी भी बॉटल प्लांटर में लगाएँ, वो बहुत तेज़ी से प्लांटर फैलते हैं। तो कुछ इनके नाम हैं। सबसे पहले नाम है ये टर्टल वाइन। देखिए, इसकी जो स्टेम होती है, जब ये नीचे की तरफ़ गिरती हैं तो बहुत ही सुंदर लगती हैं। अब इनकी ग्रोथ चालू हो गई है फ्रेंड्स, क्योंकि अभी डोरमेंट में होते हैं तो ये प्लांट और तेज़ी से ये बढ़ते हैं। अप्रैल, मार्च, अप्रैल, मई खूब तेज़ी से प्लांट फैलते हैं। तो इनकी अभी आप कटिंग्स लगा सकते हैं, इनको आप नर्सरी से ला सकते हैं। अभी आपको ये टर्टल वाइन का प्लांट चालीस पचास रुपए का आपको मिल जाएगा और ये बहुत ही अच्छा लगता है। और ये नीचे गिरता है, आप हैंगिंग बास्केट बनाएँगे तो बहुत ही प्यारा लगेगा। तो कुछ इस तरह से मैंने भी इसको हैंगिंग बनाया हुआ है। दूसरा प्लांट है फ्रेंड्स ये ये देखिए, ये जेड प्लांट है। इसको मैंने देखिए टोकरी में हैंगिंग किया हुआ है और ये बहुत ही तेज़ी से फैल रहा है, आप देख सकते हैं। इसकी ग्रोथ आप बहुत तेज़ी से अभी गर्मी में चलती है और इनको आप इस तरह से पिंच करते रहेंगे तो इसकी ये जो स्टेम है बहुत ज़्यादा घनी हो जाती है। तो इस तरह से ये प्लांट बहुत ही प्यारा लगता है। इसको आप नर्सरी से, इसको भी आप पचास रुपए में ला सकते हैं। ये बांडरचू का प्लांट है। ये देखिए, इसको मैंने एक पॉट्स में लगाया हुआ है और कितनी तेज़ी से इसकी स्टेम फैल रही है। ये पौधा भी बहुत तेज़ी से फैलता है। इसकी छोटी सी छोटी स्टेम को आप लगाएँगे इस तरह से, आप इसकी इतनी छोटी सी भी स्टेम बहुत आसानी से लग जाती है। ये प्लांट को आप छाया वाली जगह पर रखेंगे तो बहुत अच्छे से इसके कलर आएँगे, लेकिन ये गर्मी में बहुत ज़्यादा फैलता है। तो देखिए, इस तरह से आप इस प्लांट को भी आप लगा सकते हैं, किसी पड़ोसी से भी लेकर आप लगा सकते हैं। ये बांडर जू बहुत ही प्यारा प्लांट है, तो इसकी भी आप बास्केट बनाएँगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इसके कलर कुछ इस तरह से दिखते हैं। अगर आप धूप में रख देंगे तब भी ये प्लांट चलता रहेगा, लेकिन इसके कलर बिल्कुल चेंज हो जाते हैं, बिल्कुल रेड कलर का हो जाएगा। इसको धूप बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इसलिए आप इसको धूप की ब्राइट लाइट मिले लेकिन इसको प्रॉपर धूप नहीं मिले तो इसके कलर कुछ इस तरह से निकल के आते हैं। तो इस प्लांट को भी आप लगा सकते हैं। ये गर्मी में बहुत ही ज़्यादा फैलता है, तो इसको आप ज़रूर लगाएं।
ये देखिए पर्सलैन है, ये बहुत ज़्यादा फैलती है गर्मी में और बहुत प्यारे इस पर फ्लावर आते हैं। पीले कलर के भी होते हैं, वाइट भी होते हैं, पिंक भी होती है, कई वैरायटी में ये पर्सलैन आती है। तो इसकी भी आप हैंगिंग बास्केट बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा ये प्लांट फैलता है, कटिंग से भी आप ढेर सारे प्लांट बना सकते हैं। और अगला प्लांट है फ्रेंड्स ये ब्लूलियन जू का। ये प्लांट बहुत ही ज़्यादा देखिए बहुत ज़्यादा फैलता है। इसकी बिल्कुल छोटी सी स्टेम भी मिल जाएगी आपको। देखिए इस तरह से इतनी भी छोटी स्टेम मिल जाएगी, ये पूरे पॉट्स को भर देगी फ्रेंड्स से। तो ये भी ये भी प्लांट बहुत ही ज़्यादा फैलता है। तो ऐसे प्लांट को आप हैंगिंग बास्केट बनाकर और लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है, इस तरह के इसके कलर होते हैं तो बहुत सुंदर ये प्लांट लगता है। देखिए मिठाई के डिब्बे में फ्रेंड्स लगाया है और इस तरह से ये नीचे पूरा भर चुका है और नीचे की तरफ़ लटक रहा है। जब हैंगिंग बास्केट में नीचे की तरफ़ लटकता है तो बहुत सुंदर लगता है। तो ये ब्लोलियन जो है इसको भी आप लगा सकते हैं। गर्मी का ये प्लांट है, बहुत ज़्यादा ये फैलता है। और ये देखिए ये तो फोर्चुला का है, इसमें पिंक कलर के और रेड कलर के फ्लावर आते हैं। ये भी बहुत ज़्यादा फैलती है। तो ये देसी वाली नहीं है फ्रेंड्स, ये छोटी वैरायटी की है, हाइब्रिड होती है। तो ये इस तरह से इसकी भी आप हैंगिंग बास्केट बना सकते हैं और ये भी बहुत ही अच्छा प्लांट है। ये तो बीस रुपए की आपको मिल जाएगा। तो इस तरह के आप ये गर्मी में बहुत तेज़ी से फैलने वाले जो प्लांट है, इनको आप अभी ग्रो कर लें मार्च मार्च के महीने में तो आपके प्लांट बहुत ही ज़्यादा अच्छे फैलते रहेंगे। ये बास्केट प्लांट है और ये भी बहुत ज़्यादा फैलता है और इसकी देखिए ये बेबी प्लांट जो होते हैं, इनको कट करके आप हैंगिंग बास्केट बना सकते हैं। जो इस तरह से देखिए ये लटक रहे हैं तो बहुत ही सुंदर लगते हैं। तो इनको भी आप अभी लगाएँ तो गर्मी में बहुत ज़्यादा ये फैलते रहते हैं और बहुत ज़्यादा अच्छी इसकी ग्रोथ होती है। तो इस तरह से ये आप हैंगिंग बास्केट को लगा सकते हैं। ये प्लांट बास्केट प्लांट बोलते हैं इसको। तो हैंगिंग में बहुत ही प्यारा लगता है और ये भी धूप का प्लांट नहीं है फ्रेंड्स, छाए का है। इसको छाए में रखेंगे तो बहुत ज़्यादा ग्रोथ करेगी, लेकिन आप धूप में रखेंगे तब भी ये चलता रहता है। ये बहुत ही अच्छा प्लांट है, इसको भी आप नर्सरी से लेके आ सकते हैं या फिर आप किसी भी पड़ोसी से भी ले सकते हैं। तो इसको भी आप लगाएँगे तो अभी अप्रैल के महीने में बहुत ज़्यादा ये प्लांट फैलेगा। गर्मी जितनी भी बढ़ती है उतना ही ये प्लांट फैलता है। और अगला प्लांट ये देखिए स्पाइडर प्लांट है। ये देखिए आप कितना बुशी प्लांट है और ये भी बहुत ज़्यादा फैलता है। इसको भी ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती है। ये छाया का प्लांट है और इसके जो बेबी प्लांट निकलते हैं, उनसे आप ढेर सारे प्लांट बना सकते हैं। फ्रेंड्स, हमने तो ढेर सारे इसके प्लांट बनाए हुए हैं, तो इसको भी आप हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं, किसी पॉट्स में लगा सकते हैं। बहुत ही प्यारा प्लांट है और बहुत तेजी से ये गर्मी में फैलता है। ये रियो का प्लांट है, ये भी फ्रेंड्स देखिए छोटे से छोटे पॉट में लग जाता है और बहुत तेजी से फैलता है। इसकी भी आप हैंगिंग बास्केट बनाएँगे तो बहुत ही प्यारा लगेगा और ये भी बीस रुपए तक का आपको मिल जाएगा। अगर आप किसी और से भी ले सकते हैं तो इसकी भी आप छोटी सी छोटी कटिंग्स लगा सकते हैं। ये प्लांट भी इसको धूप और छाया दोनों ही चाहिए तो बहुत अच्छे से चलता रहता है। तो इस तरह के प्लांट आप अभी लगाएँगे तो गर्मी में ये बहुत फैलते हैं, बहुत ज़्यादा। आप एक स्टेम से ढेर सारे प्लांट बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से मैंने ढेर सारे इसके प्लांट बनाए हुए हैं। तो आप भी इसी तरह से अगर अभी इन प्लांटों की कटिंग्स लगाएँगे तो गर्मी में आपका पूरा गार्डन भर जाएगा और बहुत तेजी से ये प्लांट फैलते हैं। ये देखिए, ये रेन लिली है, ये भी बहुत ज़्यादा फैलती है। ये फ्रेंड्स मैं अपने भाई के यहाँ से लेके आई थी इसकी कटिंग्स और इसको मैंने इस तरह से इसमें ग्रो कर दिया है। और देखिए सर्दी में ग्रो किया था फिर भी ये काफ़ी फैल चुकी है। तो ये अभी गर्मी में बहुत ज़्यादा फैलेगी और जब बारिश होगी तो बहुत ही अच्छे से इसमें फ्लावर आएँगे। कई वैरायटी की होती है ये, जैसे कि आप वाइट कलर की ले लीजिए, पिंक कलर की, रेड कलर की, हर एक कलर की इसमें आती है। तो ये रेन लिली है, पीस लिली को भी आप लगा सकते हैं। तो इसकी हैंगिंग बास्केट भी बनाएँगे तो बहुत ही प्यारी लगेगी फ्रेंड्स। अभी ये जब इसकी अच्छे से ग्रोथ हो जाएगी उसके बाद मैं इस प्लांट को अपने हैंगिंग बास्केट में बनाने वाली हूँ। तो इस तरह के प्लांट आप अभी लगाएँगे तो गर्मी में बहुत ज़्यादा फैलेंगे। तो इन प्लांटों की कटिंग्स फ्रेंड्स अभी लगा सकते हैं मार्च के महीने में। ये पर्पल हार्ट बहुत ही प्यारा प्लांट होता है, ये छोटे से छोटे पॉट में चल जाता है। इसको, इसकी भी कटिंग आप छोटी सी छोटी कटिंग इसकी आप फ्रेंड्स लगा सकते हैं, इतनी छोटी सी कटिंग भी लग जाती है। तो इसको भी आप बहुत आसानी से अभी ग्रो कर लेंगे तो आपके गर्मी भर आपका प्लांट ये भर जाएगा और फूलों से भी भर जाएगा, पत्तियों से भी भर जाएगा और कम केयर में फ्रेंड्स चलता रहता है। तो ये पर्पल हार्ट को भी आप लगा सकते हैं। और देखिए यहाँ पर मैंने ये लगाई हुई है टर्टल वाइन, आप देखिए छोटे से पॉट्स में चल रही है। अब जब ये नीचे लटकती है तो बहुत सुंदर लगती है, इसलिए ये भी आप लगाएँ। तो आप पर्पल हार्ट को आप इसकी भी बास्केट बना सकते हैं या फिर आप इस तरह की बोतलों में भी लगा सकते हैं। आप पॉट्स में भी लगा सकते हैं, गिरो बैग में भी लगा सकते हैं, किसी में भी फ्रेंड्स लगा सकते हैं। छोटे बड़े सभी पॉट्स में ये चल जाता है, लेकिन अभी इसकी कटिंग लगा लेंगे तो गर्मी में आपका ये पूरा प्लांट भर जाएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.